बच्चों, आज की कविता का शीर्षक है, नव इतिहास रचाएँगे। यह नव इतिहास रचाएँगे जो कविता है, यह भारत भूमि के उन बच्चों पर आधारित है, जो अपने छोटे छोटे प्रयासों से छोटे छोटे अपने कार्यों से, उन अच्छी सोच से अपने एक नए भारतवर्ष का निर्माण करना चाहते हैं। तो चलिए देखते हैं। हम बालक हैं वीर साहसी, आगे बढ़ते जाएँगे। सजग सोच और श्रम से अपने नव इतिहास रचाएँगे। अर्थात बच्चे कहना चाह रहे हैं कि हम सभी बालक बहुत ही वीर और साहसी हैं। वीर यानी कि हम सभी बहादुर हैं। हमारे अंदर बहुत ही साहस या कह सकते हैं बहुत ही हिम्मत है, जिसके लिए हम आगे बढ़ते जाएँगे। कभी हम रुकने वाले नहीं हैं। हमारे अंदर एक सजग सोच है। हम सभी कार्यों के प्रति सजग हैं। हम अपने श्रम से एक नए भारतवर्ष का निर्माण करना चाहते हैं। धुन के पक्के मन के सच्चे, माँ हम छोटे छोटे बच्चे। विद्या बुद्धि पराक्रम दे दो, करें काम हम अच्छे अच्छे। अब इसमें बच्चे कह रहे हैं कि हम धुन के पक्के, मन के सच्चे। धुन के पक्के का अर्थ है कि हम जो ठान लेते हैं वह करके दिखाते हैं। हमने ठान लिया है कि हमें कुछ अच्छा काम करके दिखाना है और हम मन के सच्चे हैं। हमारे अंदर किसी के प्रति ईर्ष्या द्वेष नहीं है। माँ हम छोटे छोटे बच्चे, माँ हम सभी छोटे छोटे बच्चे एक नए भारतवर्ष का निर्माण करना चाहते हैं। आप हमें विद्या, बुद्धि, पराक्रम दीजिए, जिसके कारण हम अच्छे अच्छे काम कर सकें। जो निर्धन है, जो निर्बल है, इस समाज में जो दुर्बल है, जो शोषित है या पीड़ित है, सदा चाहते जो संबल हैं, उनके सबल सहारे बनकर अपने गले लगाएँगे। अर्थात बच्चे कह रहे हैं कि हे माता, हमको आशीर्वाद दीजिए, वरदान दीजिए कि इस समाज में जो निर्धन है, यानी कि जो धन से हीन है, जिनके पास धन नहीं है, जो निर्बल है, जो कमज़ोर, जो समाज में दुर्बल है, जो शारीरिक रूप से कमज़ोर हैं और जो शोषित हैं या पीड़ित हैं, जो दूसरों के द्वारा सताए हुए हैं, सदा चाहते जो संबल हैं, वह किसी का सहारा चाहते हैं तो उन सब का हम सहारा बनना चाहते हैं और उनको हम अपने गले लगाना चाहते हैं। अपनी धरती आली धरती, खनिज संपदा वाली धरती। भिन्न संस्कृति, भिन्न भाषाएँ, भिन्न भिन्न धर्मों वाली धरती। अर्थात बच्चे कह रहे हैं कि यह धरती माता हमारी बहुत ही महान है, क्योंकि यहाँ पर बहुत इतने महान लोगों ने जन्म लिया है, जिससे हमारी धरती और भी महान हो गई है। आली का अर्थ होता है महान। संपदा वाली धरती, अर्थात हमारी जो धरती माता, इसमें बहुत सारे खनिज उपलब्ध हैं, जैसे सोना, चांदी, भिन्न संस्कृति, भिन्न भाषाएँ। यहाँ पर हमारे भारत में बहुत अलग अलग तरह की संस्कृतियाँ हैं, भिन्न भिन्न भाषाएँ भी हैं, भिन्न भिन्न धर्म के लोग भी रहते हैं। इसके बाद भी यहाँ एकता देखने को मिलती है। पावन धरती अपनी माता, यश वैभव सुख बल की दाता। माँ से प्रगति प्रेरणा लेकर सतत बाल दल बढ़ता जाता। अर्थात हमारी जो धरती माता है, जो हमारी भारत भूमि है, यह बहुत ही पवित्र है। इसने सभी को कीर्ति, यश यानी कि कीर्ति, वैभव यानी कि संपत्ति, सुख और बल को प्रदान करने वाली है। तो हम अपनी इस धरती माता से हम भी प्रेरणा ले रहे हैं और इसी तरह हमारा ये जो बाल दल है, यानी कि जो बालक का ग्रुप है, वह आगे बढ़ता जाएगा, वह रुकने वाला नहीं है, क्योंकि हम अपनी भारत भूमि से सीख ले रहे हैं, उन्हीं के जैसे काम करके दिखाएँगे। भारत माँ की गौरव गाथा ऊँचे स्वर में गाएँगे, नव इतिहास रचाएँगे। अर्थात बच्चे कहना चाह रहे हैं कि उस महान भारत माता की हम का गुणगान करना चाहते हैं, जैसे कि हम सब परिचित हो सक हो सके हैं इस भारत माता से। हम इतना उसका गुणगान करेंगे कि इससे सभी लोग परिचित हो सकें और जो हमने ठाना है एक नए इतिहास रचाने की, तो सभी उसमें शामिल होकर के हमारे साथ कदम से कदम मिलाएँ और एक नए समाज का, नए भारतवर्ष का निर्माण कर सकें।
इस कविता के माध्यम से जो कवि है वह सभी बच्चों से, सभी बालकों से कहना चाह रहा है कि आप इस भारत भूमि से या भारत माता से आप सीख लीजिए, आप प्रेरणा लीजिए और ऐसे अच्छे अच्छे काम करके दिखाइए कि कोई भी समाज में ना छोटा हो ना बड़ा हो, ना कोई ऊँचा हो ना नीचा हो, ना किसी भाषा के आधार पर किसी पर अंतर किया जाए, ना कोई शोषित हो, ना कोई निर्धन हो, ना निर्बल हो, सभी समान हो। तो ऐसे हमें समाज का निर्माण करेंगे जिसको सभी लोग याद रखें। तो इस तरह बच्चों, हम सभी को इस कविता से सीख लेनी है। इसके बाद ये क्लास ओवर हुई। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.